तो साथियों आज मैं आपको जापान से जुड़िये का साधरन कहानी सुनाने जा रहा हूँ और साथियों जापान एक ऐसा देश है जो भुकंब की कगार पर हर छण खड़ा होता है उसके बावजूद तरक्की के शिखर पर भी हर छण खड़ा होता है जिसने कुछ नहीं होते वे भी सब कुछ खड़ा किया वो देश है जापान तो साथियों जापानियों को मचली फिश खाने का बहुत शौक था और वो नौकाओं में निकलते डेली खूप सारी मचलीया पकडते वापिस लाते और पूरे जापान में मचलीया खाई जाती धिरे धिरे समुद्र के किनारे पर मचलीया कम होने लगी जापानी और आगे तक जाने लगे पानी में फिर मचलिया पकड़ पकड़ के लाने लगे फिर वहां तक भी मचलिया कम हो गई वो और आगे जाने लगे उन्होंने नौकाओं की साइज बड़ी कर ली और बड़ी कर ली और बड़ी कर ली अब वो लंबी दूरी तक जाने लगे लेगें धिरे धिरे वहां भी मचलिया खत बड़ा दिमाग लगा के मशक्कत करके आइडिया निकाला और उन्होंने अपने नौकाओं में बड़े-बड़े फ्रीजर लगवा दिए अब वो मचली पकड़ते और उनको फ्रीजर्स में भर देते और फ्रीजर में मचली लेकर आ जाते कुछ दिन तक तो ठीक चला लेकिन बिजनेस वापीज डाउन हो गया क्योंकि कस्टमर्स को फ्रीज में रखी गई इतने इतने घंटों तक की मचलिया टेश्ट में अच्छी नहीं लगती थी जा पानी फिर परेशान फिर उन्हें रिसर्च की फिर आरेंडी मशक्कत सब कुछ किया अपकी बार उनको आइडिया आया क्यों ना मचली घर बना दें और उसमें समुद्र जैसा ही पानी रखें और मचलिया उसी में रखें तो मचलिया बिलकुत आजी हालत में आएगी औ और उन्होंने बड़ी बड़ी नौकाओं में बड़े बड़े मचली घर लगवा दिये और उसी समुद्री पानी में मचलीयों को रखने लगे लेकिन साथियों इससे थोड़ा सा तो सुधार हुआ लेकिन फिर भी बहुत सारी मचलियां निढाल मुर्दा और बेजान पड़ साती का एक हल निकाला साथियों इस कहानी का अंत आपको बताऊं उसके पहले मैं आप से पूछना चाहता हूं कितनी बार आपको ऐसा लगा मेरे जीवन में ये चुनावती नहीं होती तो अच्छा होता मेरे एक भाई की जगए दो भाई और होते तो अच्छा होता मेरा जाने क्या क्या चुनौति आपने सोची लेकिन एक बार इस कहानी का अंतिम हिस्सा सुन लीजिए जितने भी लोग चुनौतियों से भागते हैं एक बार इस कहानी का अंतिम हिस्सा चुन लीजिए जब मचली घर लगवाने के बाद भी मचलिया बेजान और मुर्दा आने लगातार अपनी जान बचाने के लिए धर दर से भागती रहती है बड़ी मचली छोटी मचली को खाती है छोटी मचली जान बचाती है और इस आपा धापी में इस भागम भाग में उनके शरीर के अंदर ताज़गी फ्रेशनेस हर्मोनल बेलेंस बना रहता है और उस दिन और बड़ी मचलीयों से बचने के लिए छोटी मचलीयां इधर से उदर इधर से उदर इधर से उदर भागती और वो किनारे तक अप ताजी हालत में आने लगी और उसके बाद ये संकट समाप्त हो गया साथियो चुनोतियां जीवन में आएंगी बिना चुनोति के जीवन की कलपना यदि करोगे तो उन बेजान मचलीयों जैसे निढाल हो जाओगे बिना चुनोति के जीवन की कलपना करोगे तो जीवन में कोई रस नहीं बचेगा बीना competition के व्यापार की कल्पना करोगे तो वो व्यापार पुरा का पुरा छेत्र समापत हो जाएगा बीना competition के बीना चुनोती के जीवन मुर्दा है याद रखिए प्रतीस परदा हमको बहतर बनाती है चुनोतियां हमको जिंदा रखती है इसलिए साथियो जिस तरीके से उन शार्क्स की वज़ा से उन बड़ी मचलियों की वज़ा से वो छोटी मचलिया जिंदा थी उसी वज़ा से competition के वज़ा से और चुनोती के वज़ा से आप जिंदा है इसलिए चुनोतियों का स्वागत कजिए चुनोतियों को गले लगाईए चुनोतियों से हारिये मत चुनोतियों से घबराईये मत उल्टा में चुनोतियों के बीच जाकर बैठिये एक बर फिर मैं अपना पुराना और फेवरेट डैलाग या दोराना चाहता हूँ जिस पर आप पहले भी मिलियंस ओफ लाइक्स दे चुके हैं कि हर हवाई जाज की जत्तब है जब वो आस्मान का सीना चीरे और पानी के जाज की जत्तब है जब वो लहरों का सीना चीरे आस्मान में जाके दुरगटना गरस्त हो जाओंगा ये सोच के हवाई जाज यदि जमीन पे रहे और पानी में जाकर मैं डूब सकता हूँ ये सोच के पानी का जहाच किनारे पे रहे तो दोनों की कोई जत्नी है यदि आप चुनोतियों की डर से घर पर बैठे हैं यदि आप चुनोतियों की डर से निरणे नहीं ले रहे हैं यदि आप चुनोतियों की डर से अपने कमफर्ट जोन नहीं छोड़ रहे हैं तो समझेए आप योहीं खतम हो जाएंगे चुनौतियां है तो जीवन है चुनौतियां का स्वागत करिए और एक कहावत याद रखना जिसके जितनी ज़्यादा परिक्षा ली जाती है उसको उतना ज़्यादा वर्दान मिलता है उपर वाला उसे के परिक्षा लेता है जिसको वो कुछ देना चाहता है शुक्रिया धन्यवाद